जय हिंद दोस्तों, OJASWAT IAS ACADEMY में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम Atma-Nirbhar Bharat के तीसरे भाग को देखेंगे और इस भाग में खनिज, ऊर्जा, रक्षा, स्वास्थ्य और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे, जिनके बारे में सरकार ने कुछ प्रभावी कदम और प्रभावी दिशा निर्देश जारी किए हुए हैं। सबसे पहले कोल क्षेत्र की बात करें तो सरकार ने इस पॉलिसी में सुधार किया हुआ है और घटिया कोयले के आयात को कम करने और कोयला उत्पादन में स्वनिर्भरता को बढ़ाने का भी प्रयास किया है। और इसके लिए सरकार कोयला क्षेत्र में प्रतिस्पर्धा, पारदर्शिता और निजी क्षेत्र की भागीदारी को सुनिश्चित करेगी। सरकार की जो नई पॉलिसी आएगी कोयला क्षेत्र में, उसके अनुसार कोई भी दल कोयला ब्लॉक के लिए बोली लगा सकता है और उसे बेच सकता है। पहले केवल अंतः उपयोग स्वामित्व वाले उपभोक्ता ही बोली लगा सकते थे। कोयला क्षेत्र में उत्खनन के लिए प्रवेश मानदंडों को और उदार बनाया जाएगा और लगभग 50 कोल ब्लॉकों को, यानी कोयला माइनिंग वाले ब्लॉकों को तुरंत के तुरंत ही पेश किए जाने की सरकार की योजना है। सरकार ने यह भी दिशा निर्देश जारी किया गया है किया है कि पहले से जो कोयला क्षेत्र खोजे जा चुके थे उनमें उत्खनन के अतिरिक्त अन्य जो कोयला क्षेत्र हैं जहां पर आंशिक रूप से इनकी खोज हुई है वहां पर भी कोयला खनन के लिए मंजूरी दे देगी। साथ ही साथ नए कोयला क्षेत्रों को खोजने के लिए भी निजी क्षेत्रों को सम्मिलित करने की एक योजना है। कोयला खनन में प्रोत्साहन दिया जा सके, इसके लिए राजस्व में हिस्सेदारी देने के लिए भी सरकार ने दिशा निर्देश जारी किए हैं। और इस पूरे बुनियादी ढांचे पे सरकार का प्रस्ताव है कि पचास हज़ार करोड़ खर्च किए जाएंगे और इस खर्चे से 2023-24 तक जो निजी ब्लॉक दिए जाएंगे उनमें से एक बिलियन टन कोयला उत्खनन किए जाने की संभावना जताई जा रही है। और ये जो पचास हज़ार करोड़ का बुनियादी ढांचा है, इनमें से अट्ठारह हज़ार करोड़ का निवेश तो खदानों से लेकर रेलवे तक का जो विकास किया जाएगा कोयले को ले जाने के लिए, उसके लिए अठारह हज़ार करोड़ का प्रस्ताव किया गया है। सरकार के द्वारा इस पॉलिसी को लाने का एक जो प्रमुख उद्देश्य था उसमें यह भी शामिल है कि वार्षिक जो कोयला उत्पादन है उसमें 40% की बढ़ोतरी की जा सके। कोल इंडिया लिमिटेड के उपभोक्ताओं को दी जाने वाली वाणिज्यिक शर्तों में पाँच हज़ार करोड़ की रियायत देगी सरकार। इसके अतिरिक्त कोयला उत्खनन में जो कोयले का उत्खनन करने वाली कंपनियां ऐसी हैं जो उस कोयले का उपयोग गैर बिजली कार्यक्रमों या गैर बिजली उत्पादन में लगी हुई हैं, उनके लिए नीलामी में आरक्षित जो मूल्य होगा उसमें कमी करेगी सरकार, ऋण की शर्तों में कमी करेगी और कोल ब्लॉकों की जो अवधि होती है उस अवधि को बढ़ाएगी उनके लिए। इसके साथ ही खनिजों के उत्खनन के लिए और खनिजों के विकास और खनिज उत्खनन के माध्यम से रोजगार को बढ़ावा देने के लिए विशेष रूप से अन्वेषण के माध्यम से अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी लाने के लिए संरचनात्मक सुधार करने के मूड में है सरकार। सरकार के द्वारा खनिजों के उत्खनन के लिए एक योजना पेश की जानी है और इस योजना के माध्यम से पारदर्शी नीलामी प्रक्रिया के माध्यम से 500 खनन ब्लॉकों को खुली प्रतिस्पर्धा और पारदर्शिता के माध्यम से पेश किया जाएगा ताकि इनकी बोली लगाई जा सके। साथ ही साथ एल्यूमिनियम उद्योग की प्रतिस्पर्धा को बढ़ाने के लिए और बॉक्साइट और बॉक्साइट सहित कोयला खनिज ब्लॉकों की संयुक्त नीलामी भी कराई जाएगी। सरकार अब विभिन्न खनिजों के लिए खनिज सूचकांक भी जारी करेगी। खनन पट्टों के समय देय स्टाम्प ड्यूटी का भी युक्तिकरण करने के विचार में है सरकार। आगे चलकर रक्षा क्षेत्र की अगर बात करें तो रक्षा क्षेत्र में भी व्यापक सुधार सरकार कर रही है और जो Atma-Nirbhar Bharat Abhiyan लाया गया है उसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है कि जो हथियार हैं उनके आयात पर रोक लगाने के लिए आयातित हथियार और प्लेटफार्मों, प्लेटफॉर्म को एक सूची में दर्ज करें ताकि आयातित जो रक्षा उत्पाद हैं उनका स्वदेशीकरण किया जा सके और घरेलू पूंजीगत खरीद के लिए अलग बजट प्रावधान भी सरकार करेगी। ऐसा करने से सरकार का मानना है कि जो घरेलू पूंजीगत खरीद के लिए बिल है, आयात बिल है, उसको कम करने में मदद मिलेगी। साथ ही साथ सरकार स्वचालित मार्ग के अंतर्गत रक्षा विनिर्माण क्षेत्र में एफडीआई की सीमा उनचास प्रतिशत से बढ़ाकर चौहत्तर परसेंट कर रही है। अभी तक देखा जाता रहा है कि अधिकांश रक्षा से संबंधित जो भी खरीद होती रही है, जो भी आयात होता रहा है, तो उस खरीद में और उसकी प्रक्रिया पूरी होने में बहुत अधिक वर्षों का समय लग जाता था। तो सरकार ने विचार करते हुए इस पॉइंट को भी शामिल किया है कि समय से रक्षा खरीद की प्रक्रिया और तेज़ी से निर्णय लिया जाए, ऐसा एक ढांचा बनाया जाएगा। रक्षा क्षेत्र में परीक्षण और परीक्षण प्रक्रियाओं की ओवरहॉलिंग भी सरकार करेगी। सिविल एविएशन के क्षेत्र की अगर बात करें तो सिविल एविएशन के क्षेत्र में भारतीय हवाई क्षेत्र का केवल 60 परसेंट हिस्सा स्वतंत्र रूप से उपलब्ध है।
सरकार ने विचार किया है कि भारतीय वायु अंतरिक्ष के उपयोग पर प्रतिबंध को कम किया जाएगा ताकि नागरिक उड़ान अधिक स्किलफुल और अधिक कुशल हो। विमानन क्षेत्र के लिए प्रतिवर्ष लगभग एक हज़ार करोड़ रुपए का कुल लाभ हो, सरकार इसके लिए भी एक प्रयास करेगी। साथ ही साथ सरकार एक ऐसा ढांचा बनाएगी सिविल एविएशन के क्षेत्र में ताकि हवाई क्षेत्र का अधिक अधिक से अधिक उपयोग हो और ईंधन के उपयोग में कमी लाए और साथ ही साथ ऐसे ईंधन का प्रयोग करें जिससे सकारात्मक पर्यावरणीय प्रभाव हो, यानी पर्यावरण पर बहुत ज़्यादा नकारात्मक प्रभाव सिविल एविएशन की वजह से ना हो। सरकार ने एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के माध्यम से public private partnership triple P के आधार पर विमानों के संचालन और रख रखाव के लिए तीन हवाई अड्डों को शामिल किया, यानी तीन हवाई अड्डों के संचालन और रख रखाव के लिए ट्रिपल पी मॉडल लाया गया है। पहले चरण में छः हवाई अड्डों को वार्षिक राजस्व एक हज़ार करोड़ के आसपास का अनुमान, अनुमानित माना गया है। इसमें से एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को 2300 करोड़ रुपए का डाउन पेमेंट भी मिलेगा। जहाँ पहले राउंड में छः हवाई अड्डों अड्डों को शामिल किया गया था, वहीं पर दूसरे राउंड में भी छः हवाई अड्डों की पहचान की जाएगी और बोली की प्रक्रिया को संभवतः बहुत शीघ्र ही शुरू कर दिया जाएगा और इसके द्वारा अतिरिक्त तेरह हज़ार करोड़ का निवेश आने की संभावना है। साथ ही साथ जब तीसरा चरण आएगा, तीसरे चरण में भी छः हवाई अड्डों को शामिल किया जाएगा। Aircraft maintenance, repair and overhaul के लिए एक व्यवस्था को युक्ति संगत बनाने का प्रयास किया गया है। विमान घटक की मरम्मत और एयर फ्रेम रख रखाव को तीन वर्षों में 800 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 2000 करोड़ रुपए करने का प्रस्ताव रखा गया है। दुनिया के प्रमुख इंजन निर्माता आने वाले वर्ष में, आने वाले समय में भारत में इंजन मरम्मत की सुविधा उपलब्ध कराएँगे, ऐसी भी व्यवस्था की जा रही है। और भारतीय अर्थव्यवस्था को और अधिक मजबूत बनाने के लिए रक्षा क्षेत्र और सिविल एमआरओ यानी कि जो नागरिक क्षेत्र का aircraft maintenance, repair and overhaul है, उसके बीच एक समन्वय स्थापित किया जाएगा। सामाजिक अवसंरचना क्षेत्र में और अधिक रफ्तार देने के लिए निजी निवेश को सरकार प्रोत्साहित करने का प्रयास कर रही है और इसके लिए सरकार केंद्र और राज्य के सम या फिर संवैधानिक निकायों के द्वारा वीजीएफ के रूप में कुल परियोजना लागत के 30 प्रतिशत तक की व्यवहार्यता गैप फंडिंग की मात्रा में वृद्धि करेगी। और इस पूरे सोशल इंफ्रास्ट्रक्चरिंग में कुल मिलाकर आठ हज़ार एक सौ करोड़ का व्यय किया जाएगा।
इस सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में केंद्रीय मंत्रालय, राज्य सरकार या फिर संवैधानिक संस्थाओं के द्वारा प्रस्तावित की जाने वाली परियोजनाएँ शामिल होंगी। आगे चलकर अगर अंतरिक्ष क्षेत्र की बात करें तो अंतरिक्ष क्षेत्र में निजी कंपनियों को भी अब भारत शामिल करने का प्रयास कर रही है। भारत की सरकार चाह रही है कि अंतरिक्ष आधारित सेवाओं में निजी कंपनियों के लिए भी अब द्वार खोले जाएँ। निजी क्षेत्र के जो लोग अंतरिक्ष के क्षेत्र में प्रवेश करेंगे, उनके लिए ग्रहों की खोज, बाहरी अंतरिक्ष यात्रा आदि के लिए जो भविष्य की परियोजनाएँ हैं, वो खुली रहेंगी, यानी निजी क्षेत्र को उनमें सर्च, रिसर्च करने की छूट रहेगी। साथ ही साथ तकनीकी उद्यमियों को दूरस्थ संवेदी डेटा प्रदान करने के लिए उदार भू स्थानिक डेटा नीति भी लाई जाएगी। आगे चल कर के एटॉमिक एनर्जी से संबंधित जो सुधार किए जाने हैं, उनमें मेडिकल आइसोटोप के उत्पादन के लिए ट्रिपल पी मॉडल लाया जाएगा और इस मॉडल में, ट्रिपल पी मॉडल में यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल में ही अनुसंधान रिएक्टर स्थापित किए जाएँगे। खाद्य संरक्षण के लिए जो विकिरण प्रौद्योगिकी का उपयोग किया जाता है तो उसके लिए भी ट्रिपल पी मोड में सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाएँगी। अनुसंधान सुविधाओं और तकनीकी उद्यमियों के बीच तालमेल को बढ़ावा देने के लिए प्रौद्योगिकी विकास सह ऊष्मायन केंद्र भी स्थापित किए जाएँगे। स्वास्थ्य क्षेत्र की बात करें तो पहले ही पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए राज्यों को आवश्यक वस्तुओं और परीक्षण और प्रयोगशालाओं और किट के लिए जारी किए जा चुके हैं। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत स्वास्थ्य पेशेवर जो हेल्थ वर्कर हैं, उनके लिए प्रति व्यक्ति पचास लाख रुपए का बीमा कवरेज भी दिया गया है। सरकार के द्वारा आरोग्य सेतु का स्वतः मूल्यांकन और संपर्क अनुरेखण के लिए भी अपील की गई है। स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को संरक्षण देने के लिए और महामारी रोग अधिनियम में संशोधन के साथ साथ पीपीई के लिए पर्याप्त प्रावधान भी किए गए हैं स्वास्थ्य क्षेत्र में। सरकार के प्रस्ताव के अनुसार सार्वजनिक स्वास्थ्य में निवेश बढ़ाया जाएगा। ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों की स्थापना की जाएगी और भविष्य के महामारी के लिए भारत को तैयार किया जाएगा कि अगर कोरोना जैसा कोई बड़ा संकट आता है तो उसके लिए भारत पहले से तैयार रहे और इस प्रकार के संक्रामक रोग और अस्पताल सभी ब्लॉक, सभी जिलों के सभी ब्लॉकों में स्थापित किए जाएँगे और साथ ही साथ प्रयोगशाला नेटवर्क और निगरानी तंत्र को भी मजबूत किया जाएगा। महामारी का प्रबंधन करने के लिए सभी जिलों और ब्लॉक स्तर की प्रयोगशालाओं में सार्वजनिक स्वास्थ्य इकाई में एकीकृत सार्वजनिक स्वास्थ्य लैब का की भी स्थापना किए जाने का प्रस्ताव है सरकार के द्वारा। अनुसंधान को प्रोत्साहित भी करेगी सरकार और इसके लिए आईसीएमआर द्वारा एक स्वास्थ्य के लिए राष्ट्रीय संस्थागत मंच उपलब्ध कराएगी। साथ ही साथ राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन, राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य खाका का कार्यान्वयन भी सरकार जारी करेगी।
कोरोना के इस काल में शिक्षा क्षेत्र भी बहुत अधिक प्रभावित हुआ है तो उसको, उसमें सुधार के लिए सरकार ने स्वयं प्रभा डीटीएच चैनल को सपोर्ट करने और उन तक पहुँचने के लिए, उन तक पहुँचने के लिए जिनके पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है तो ये चैनलों के माध्यम से शिक्षा उपलब्ध कराएगी सरकार। और इसके लिए पहले जहाँ तीन चैनल निर्धारित थे, अब बारह चैनल उसमें और जोड़ दिए जाएँगे। स्काइपी के माध्यम से भी घर से विशेषज्ञों के साथ इन चैनलों पर लाइव इंटरैक्टिव सत्रों का प्रसारण किया जाएगा। इन चैनलों की पहुँच बढ़ाने के लिए शैक्षिक वीडियो सामग्री को प्रसारित करने के लिए टाटा स्काई और एयरटेल जैसे निजी डीटीएच ऑपरेटरों के साथ करार भी सरकार ने किया है। भारत सरकार का जो शिक्षा के लिए चैनल स्वयं प्रभा चैनल है, उसमें शिक्षा संबंधी सामग्री को प्रसारित करने के लिए राज्यों के साथ समन्वय भी स्थापित किया जा रहा है। कोरोना के चलते हुए जो सरकार का दीक्षा प्लेटफॉर्म था, उस पर इकसठ करोड़ तक हिट एक मार्च तक हो चुके थे, चौबीस मार्च तक हो चुके थे। इसको देखते हुए ई पाठशाला है, इस ई पाठशाला में अभी तक 200 नई पाठ्य पुस्तकें पुस्तकें जोड़ी जा चुकी हैं। आगे भी और पाठ्य पुस्तकें जोड़े जाने का विचार है ताकि उन पुस्तकों तक सभी की पहुँच सुनिश्चित हो सके। ऑनलाइन शिक्षा के लिए पीएम ई विद्या डिजिटल ऑनलाइन शिक्षा का एक माध्यम है जिसमें मल्टी मोड एक्सेस के लिए एक कार्यक्रम बनाया जाएगा ताकि सभी वर्गों और सभी प्रकार के छात्रों तक उसकी पहुँच सुनिश्चित की जा सके। शिक्षा सामग्री सभी तक पहुँचाने के लिए रेडियो, सामुदायिक रेडियो और पॉडकास्ट का भी व्यापक उपयोग किया जाएगा। दृष्टिबाधित और श्रवण बाधित लोगों के लिए विशेष ई सामग्री विकसित की जाएगी। साथ ही साथ शीर्ष सौ विश्वविद्यालयों को 30 मई 2020 तक स्वचालित रूप से ऑनलाइन पाठ्यक्रम शुरू करने की अनुमति भी दी जाएगी। हालाँकि ऑनलाइन शिक्षा से काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं, लेकिन कई ऐसे लोग हैं जो ऑनलाइन शिक्षा में सहज महसूस नहीं करते, तो उनके लिए सरकार ने मानसिक स्वास्थ्य और भावनात्मक भलाई के लिए छात्रों, शिक्षकों और परिवारों के मनोवैज्ञानिक समर्थन के लिए एक पहल जारी करेगी, ताकि इस ऑनलाइन शिक्षा में सभी लोग समन्वय बिठा सकें और अपनी शिक्षा को पहले की तरह जारी रख सकें। इसके अतिरिक्त शिक्षा के क्षेत्र में स्कूल, प्रारंभिक बचपन वाले कार्यक्रम और शिक्षकों के लिए नए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम और शैक्षणिक ढांचा भी शुरू किए जाने की सरकार की योजना है। आगे चलकर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की बात करें तो विश्व की, विश्व बैंक की डूइंग बिजनेस रिपोर्ट में भारत को 2019 में तिरसठवें स्थान में रखा गया था।
ईज ऑफ डूइंग बिजनेस मामले में सरकार चाहती है कि भारत की अच्छी छवि बने और इसके लिए सरकार संपत्ति के आसान पंजीकरण, वाणिज्यिक विवादों के तेज़ी से निपटान और सरल कर व्यवस्था से संबंधित व्यापार सुगमता के अगले चरण में पहुँचा जाए, इसके लिए एक मिशन मोड पर काम कर रही है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के मामले में स्वतंत्र निदेशकों के डेटा बैंक को सरकार ने अभी लॉन्च किया था और कंपनी अधिनियम 2013 के तहत चौदह हज़ार से अधिक अभियोगों की भी वापसी ली थी ताकि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में अच्छा रैंक भारत प्राप्त कर सके। साथ ही साथ सरकार ने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए एकीकृत वेब आधारित निगमन फॉर्म जारी किया है, जिसमें कंपनी को इलेक्ट्रॉनिक रूप से सम्मिलित करने के लिए सरलीकृत प्रोफार्मा जारी किया गया है, जिसमें एक फॉर्म के माध्यम से ही विभिन्न मंत्रालयों और राज्य सरकार की दस सेवाओं को सम्मिलित किया गया है। आगे देखने पर अगर इंसॉल्वेंसी बैंकरप्टी की बात की जाए तो सरकार ने बड़े पैमाने पर इंसॉल्वेंसी की कार्रवाई को शुरू करने के लिए एक न्यूनतम सीमा एक लाख रुपए से अधिक रखी है। साथ ही साथ दिवालिया घोषित करने के लिए एक नया कानून लाया जाएगा, जो कि मुख्यतः एमएसएमई के लिए है और ये जो दिवालिया कानून है ये कोर्ट के सेक्शन 240 ए के तहत लाया जाएगा। और वर्तमान में महामारी की स्थिति चल रही है तो इसको देखते हुए सरकार ने एक नियम ये भी बनाया हुआ है कि महामारी की स्थिति के आधार पर एक साल तक की दिवाला कार्रवाई नहीं शुरू की जा सकती महामारी की स्थिति में। साथ ही साथ इंसॉल्वेंसी कार्रवाई को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से कोड के तहत कोविड 19 से संबंधित ऋण को डिफ़ॉल्ट की परिभाषा से बाहर रखने के लिए केंद्र सरकार को सशक्त बनाने का भी प्रयास चल रहा है ताकि कोई लूप होल्स का फ़ायदा ना उठाया जा सके। Ease of doing business for corporates के संदर्भ में बात की जाए तो स्टॉक एक्सचेंजों पर एनसीडी को सूचीबद्ध करने वाली निजी कंपनियों को सूचीबद्ध कंपनियों के रूप में नहीं माना जाएगा। कंपनी अधिनियम 2013 में कंपनी अधिनियम 1956 के भाग नौ ए, जिसमें निर्माता कंपनियों के प्रावधानों को भी शामिल किया जाएगा। कॉरपोरेट के लिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के मामले में अतिरिक्त और विशिष्ट बेंच बनाने की का भी प्रावधान किया गया है। छोटी कंपनियों, एक व्यक्ति वाली कंपनी यानी कि ऐसी कंपनी जिसमें एक व्यक्ति ही होता है, निर्माता कंपनियों और स्टार्टअप के लिए दिए जाने वाले दंड में कमी की गई है। सरकार अनुमेय विदेशी न्यायालयों में भारतीय सार्वजनिक कंपनियों द्वारा प्रतिभूतियों की प्रत्यक्ष सूची भी जारी करेगी ताकि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में कॉरपोरेट के सेक्टर में अच्छा प्रदर्शन किया जा सके।
आगे बढ़ते हुए अगर public sector enterprise policy for a new self reliant India scheme के बारे में बात की जाए या सरकार के द्वारा सेल्फ रिलायंट इंडिया प्रावधानों की बात की जाए तो सरकार एक नई नीति की घोषणा करेगी। इसके द्वारा सार्वजनिक हित में सार्वजनिक उपक्रमों की उपस्थिति की आवश्यकता वाले रणनीतिक क्षेत्रों की सूची को अधिसूचित किया जाएगा। रणनीतिक क्षेत्रों में कम से कम एक उद्यम सार्वजनिक क्षेत्र में रहेगा, लेकिन निजी क्षेत्रों को भी अनुमति दी जाएगी। अन्य क्षेत्रों में पीएससी का निजीकरण किया जाएगा। जो प्रशासनिक लागत अधिक आ रही है उसको कम करने के लिए रणनीतिक क्षेत्रों में उद्यमों की संख्या एक से चार होगी, नॉर्मली एक से चार होगी। अन्य को, अन्य क्षेत्रों को निजीकरण, विलय या होल्डिंग कंपनियों के अंतर्गत ले आया जाएगा। केंद्र सरकार की राज्य सरकारों के साथ संबंधों की बात करें तो केंद्र के द्वारा राज्यों को जो करों में भागीदारी दी गई थी तो उसका हिस्सा कुछ कम कर दिया गया था और अप्रैल और मई में जो दिया गया था राज्यों को राजस्व, उसमें बारह हज़ार तीन सौ नब्बे करोड़ की कमी हो गई थी। राज्यों को केंद्र की तरफ से कोविड विरोधी गतिविधियों के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय से चार हज़ार एक सौ तेरह करोड़ रुपए जारी की गई थी। राज्यों के लिए ओवरड्राफ्टिंग की अगर बात करें तो ओवरड्राफ्टिंग की जो सीमा थी चौदह दिन की, उसे बढ़ाकर इक्कीस दिन तक लगातार ओवरड्राफ्ट के रूप में हो सकती है। एक तिमाही में बत्तीस से पचास दिनों का ओवरड्राफ्ट हो सकता है और इसी चीज़ को लेकर केंद्र सरकार ने अनुरोध किया था कि आरबीआई राज्यों की सीमाएँ बढ़ा दे और आरबीआई ने राज्यों की सीमा इस संदर्भ में बढ़ा भी दी है। Atma-Nirbhar Bharat Abhiyan में ही जो केंद्र ने राज्यों को उधार दिया है वह जीडीपी के तीन प्रतिशत के बराबर लगभग साढ़े छः लाख के आसपास का आ रहा है। ये 2020 और 21 के लिए शुद्ध उधार दिया है छः साढ़े छः लाख करोड़ केंद्र के द्वारा राज्यों को। राज्यों ने मांग की है कि तीन प्रतिशत से पाँच प्रतिशत तक की उधार में विशेष वृद्धि की जाए और केंद्र ने केवल 2020 और 21 के लिए राज्यों की उधार सीमा तीन प्रतिशत से बढ़ाकर पाँच प्रतिशत करने का निर्णय ले लिया है। इससे राज्यों को अतिरिक्त संसाधन मिलेंगे ताकि वो इस महामारी के दौर में अपनी अर्थव्यवस्था को ऊपर ले जाने के लिए विशेष प्रयास कर सकें। इन संसाधनों को बढ़ाने का राज्य सरकार का उद्देश्य है ताकि प्रवासियों के कल्याण को बढ़ावा दिया जा सके, खाद्य वितरण में जो लूप होल्स हैं उनको कम किया जा सके, निवेश के माध्यम से रोजगार में सृजन हो, बिजली क्षेत्र को टिकाऊ बनाया जाए ताकि किसानों के हितों की रक्षा की जा सके, शहरी विकास, स्वास्थ्य और स्वच्छता को बढ़ावा देगी सरकार। रिफॉर्म लिंकेज चार क्षेत्रों में होगा। One nation one ration card का सार्वभौमिकरण होगा, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, बिजली वितरण और शहरी स्थानीय निकाय, ये चार क्षेत्र हैं, इनका रिफॉर्म लिंकेज होगा।
सरकार के द्वारा आत्मनिर्भर भारत पैकेज को जारी किए जाने का मुख्य उद्देश्य सभी क्षेत्रों, जितने भी क्षेत्र हैं, उन ओवरऑल क्षेत्रों को मजबूत बनाया जाए और अर्थव्यवस्था को फिर से ऊपर की ओर बढ़ाया जाए। इसके लिए लगातार प्रयास कर रही है और इसी संदर्भ में ये पैकेज को जारी किया है। पैकेज को हम देख चुके थे, पाँच चरणों में बांटा गया था। पहले चरण में पाँच लाख चौरानवे हज़ार पाँच सौ पचास करोड़, दूसरे में तीन लाख दस हज़ार, तीसरे में एक लाख पचास हज़ार, चौथे और पाँचवें चरण में अड़तालीस हज़ार करोड़, कुल मिलाकर ग्यारह लाख दो हज़ार छः सौ पचास करोड़ था। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना को मिला लिया जाए तो एक लाख बानवे हज़ार आठ सौ करोड़ और रिजर्व बैंक का भी आठ लाख एक हज़ार छः सौ तीन करोड़, कुल मिलाकर के बीस लाख सत्तानवे हज़ार तिरपन करोड़ का ये आत्मनिर्भर भारत का पैकेज था। जिस तरह भारत ने अपने अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए आत्मनिर्भर भारत पैकेज जारी किया है बीस लाख करोड़ का, उसी तरह विश्व के कई अन्य देशों ने भी पैकेज जारी किए हैं और उसको देखते हैं कि उन्होंने अपनी जीडीपी के अनुपात में कितना कितना अपने देश की अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए पैकेज जारी किए हैं। जापान की बात करें तो जापान ने इक्कीस दशमलव एक प्रतिशत, यूएसए ने तेरह प्रतिशत, स्वीडन ने बारह प्रतिशत, ऑस्ट्रेलिया ने अपनी जीडीपी का दस दशमलव आठ प्रतिशत दिया है, जर्मनी ने दस दशमलव सात प्रतिशत लगाया है अपनी जीडीपी का, भारत ने दस प्रतिशत, फ्रांस ने नौ दशमलव तीन प्रतिशत, स्पेन ने सात दशमलव तीन प्रतिशत, इटली ने पाँच दशमलव सात प्रतिशत फंड की घोषणा की है ताकि इस कोरोना से उबरकर अपनी राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था को, अपनी राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में सुधार किया जा सके। अब चूँकि जैसे कि हम लोगों ने देखा था कि जो पार्ट एक, दो, तीन, चार और पाँच में जारी किया गया था वो कुल मिलाकर ग्यारह लाख दो हज़ार करोड़, यानी कि जो बीस लाख करोड़ है ये नए पूरा पूरा का पूरा नया नहीं जारी किया गया है, नया केवल ग्यारह लाख दो हज़ार छः सौ पचास करोड़ है। इसके पहले एक दशमलव सात लाख करोड़ के आसपास का जो पैकेज सरकार ने मार्च में घोषित किया था और आरबीआई ने ही मार्च में तरलता समर्थन का तीन दशमलव सात लाख करोड़ और अप्रैल में दो लाख करोड़ का समर्थन, तरलता समर्थन पैकेज घोषित किया था। तो कुल मिलाकर के सारा मिलाकर बीस लाख करोड़ हुआ है, नया केवल ग्यारह लाख दो हज़ार छः सौ पचास करोड़ है। अगर रकम की बात की जाए तो यूएसए ने दो दशमलव सात ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर अपने देश की अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए लगाया हुआ है, जो राहत पैकेज के रूप में जाना जा रहा है। लेकिन अगर प्रतिशत की बात करें तो सबसे अधिक जापान ने अपनी जीडीपी का इक्कीस दशमलव एक प्रतिशत अपनी अर्थव्यवस्था और अपने देश में राहत पैकेज के लिए जारी किया है। अगर भारत के इस आत्मनिर्भर भारत आत्मनिर्भर भारत पैकेज या बचाव पैकेज, राहत पैकेज की बात करें तो अगर डॉलर के रूप में गिनते हैं तो ये वियतनाम, पुर्तगाल, ग्रीस, न्यूजीलैंड और रोमानिया जैसे एक सौ उनचास देशों की जीडीपी से अधिक है और पाकिस्तान की जो वार्षिक जीडीपी है उसके लगभग बराबर है।
भारत में जो शीर्ष दस भारतीय हैं, उनमें उनसे उनके दोगुने से अधिक है ये, लगभग दो गुना है। और जो भारत में सबसे अधिक अमीर हैं मुकेश अंबानी, उनकी निजी संपत्ति का तो यह पाँच गुना है। तो इस वीडियो में हमने Atma-Nirbhar Bharat के तीसरे और अंतिम भाग को भी देख लिया। इसका पीडीएफ आपको telegram चैनल में मिल जाएगा। अगर Atma-Nirbhar Bharat का डेट वाइज आप वितरण देखना चाहते हैं तो डेट वाइज भी एक पीडीएफ बना करके Telegram में डाल दिया गया है, उसे वहाँ से जाकर आप एक्सेस कर सकते हैं। जैसा कि मैंने दूसरे वाले भाग में बताया था कि हमारी हिंदी की पत्रिका जून माह से लॉन्च हो रही है, तो उसे आप हमारी वेबसाइट में जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं या फिर telegram चैनल से सीधे प्राप्त कर सकते हैं। आईएएस और State PCS की तैयारी कर रहे हैं यदि, तो करंट अफेयर का जो कार्यक्रम चल रहा है उसे आप निश्चित ही देखें। उसमें न केवल करंट अफेयर है बल्कि उन करंट अफेयर से जुड़े हुए प्रश्नों को आधारभूत तरीके से भी लिंक किया गया है, ताकि आपको लगभग सभी विषय की एक अच्छी समझ भी विकसित हो जाएगी और वो केवल प्रश्न उत्तर नहीं है बल्कि प्रश्नों का, प्रश्नों के माध्यम से किसी भी विषय को बहुत बेहतर ढंग से समझाया गया है। तो अभी ही जाएँ यूट्यूब चैनल में और वहां जाकर के उन वीडियोस को देखें और अपना प्रीलिम्स और मेंस सिक्योर करें। धन्यवाद।